Hi friend, welcome to game of inning. जैसा कि Elimination Chamber अब से बस कुछ देर में शुरू होने वाला है। ढाई बजे से किक ऑफ शो शुरू होगा, वहीं साढ़े तीन बजे से मेन शो शुरू होगा। अब आज का स्मैकडाउन तो आप सभी ने देखा ही होगा, मैंने वीडियो भी डाली थी, उम्मीद है आप सभी ने देख लिया होगा। अब स्मैकडाउन के बाद ऐसे रूमर्स आ रहे हैं कि Roman Reigns क्या Elimination Chamber में हो सकते हैं। अब देखिए, एडवर्टाइज तो Roman Reigns नहीं है इस पेपर व्यू के लिए, इस शो के लिए। कुछ दिन पहले खुद Roman Reigns ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट करी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि Elimination Chamber कहाँ होने वाला है। पॉल हेमन कहते हैं पर्थ ऑस्ट्रेलिया में। Roman Reigns कहते हैं क्या मैं वहाँ होने वाला हूँ? पॉल हेमन कहते हैं no my tribal chief. Paul Heyman कहते हैं हाँ मैं होने वाला हूँ, मतलब कि Elimination Chamber में पॉल हेमन तो होने वाले हैं। वहीं Roman Reigns कहते हैं सेथ और कॉडी वहाँ होने वाले हैं, तो पॉल हेमन बताते हैं कि हाँ वॉलर इफेक्ट शो में वो होने वाले हैं। अब आज हुए स्मैकडाउन के एपिसोड में Roman Reigns ने ग्रेसन वॉलर को लॉकर रूम में बुलाया और उनसे कुछ कहा। अब क्या कहा ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने हमें नहीं दिखाया है, जिसके बाद ये रूमर्स आ रहे हैं कि कहीं Roman Reigns Elimination Chamber में SURPRISE ENTRY तो नहीं करने वाले हैं। अब स्मैकडाउन के बाद ही ग्रेसन वॉलर ट्विटर पे अपनी और Roman Reigns की क्रॉप करी हुई फोटो डालते हैं, जिसमें से जिम्मी, पॉल और सोलो सिकोआ हटे हुए होते हैं और लिखते हैं हैशटैग Elimination Chamber, जिसके बाद ऐसे स्पेकुलेशन लगाए जाने लगे हैं कि Roman Reigns वहाँ हो सकते हैं। वहीं इसके बाद जब ग्रेसन वॉलर ब्लड लाइन के लॉकर रूम से निकलते हैं और फ़ोन पे वो कुछ टाइप कर रहे थे, तभी जैसे ही उन्हें बैरन सेक्सटॉन उनको पूछने के लिए रोकते हैं तो ग्रेसन वॉलर अपना फ़ोन छुपा लेते हैं। अब बायरन सेक्सटॉन उनसे पूछते हैं कि ब्लड लाइन के साथ मीटिंग में क्या हुआ, तो ग्रेसन वॉलर कहते हैं मैं अपनी होम कंट्री में होने वाला हूँ, सेथ रॉलिंस कॉडी रूड्स वहाँ होने वाले हैं, जो कि काफ़ी बड़ा शो होगा, तुम बस इतना ही जान लो। यानी कि कुछ और था जो उन्होंने नहीं बताया, इसलिए स्पेकुलेशन लगाई जा रही है कि कुछ बहुत बड़ा सरप्राइज हो सकता है Elimination Chamber में। अब वो क्या होगा, क्या Roman Reigns होंगे, ये अभी कह नहीं जा सकता। वहीं ये Roman Reigns को भी पता है और हमें भी पता है कि कॉडी रूड्स और Seth Rollins Grayson Waller effect पे होने वाले हैं। अब ग्रेसन वॉलर ऑस्ट्रेलिया के हैं, उन्हें कोई मैच तो मिला नहीं है, बट डब्ल्यू डब्ल्यू ई उनको अपनी होम कंट्री में कुछ बड़ा देगी, तो हो सकता है कि इस शो पे Roman Reigns एंट्री ले लें। वैसे भी कॉडी रूड्स और सेथ रॉलिंस दोनों ही बड़े सुपरस्टार हैं, कुछ तो सीक्रेट है जो Roman Reigns ने ग्रेसन वॉलर को कहा है Elimination Chamber के लिए। वहीं एक बात और बता दूं, कुछ ट्रस्टेड जो न्यूज़ सोर्सेज हैं उन्होंने रिपोर्ट्स दी हैं कि Elimination Chamber में कुछ बड़ा सरप्राइज हो सकता है, जो कि रॉक तो नहीं होने वाले हैं, कुछ और होगा। अब कुछ और क्या होगा ये सवाल है। क्या Roman Reigns तो नहीं होने वाले हैं या रॉक, दोनों हो सकते हैं, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। वहीं प्रेडिक्शन वीडियो में मैंने कहा भी था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई इस पेपर व्यू में केवल चार मैचेस के साथ उतर रही है, तो कुछ बड़ा सरप्राइज डब्ल्यू डब्ल्यू ई को यहाँ देना होगा, तभी शो हिट होगा। अब देखिए टिकट बिक चुकी है, उससे कोई लेना देना नहीं है, फैंस को शो कितना पसंद आता है उससे लेना देना है। अब देखते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई यहाँ पे सरप्राइज फैंस को करती है या नहीं। आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। फटाफट से Elimination Chamber की वीडियोस आना शुरू होंगी, तो चैनल पे बने रहना। मिलता हूँ जल्दी न्यू वीडियो के साथ।